कैसे हो आप सब लोग तो आज हम एक ऐसी चीज के बारे में बात करने वाले जिसके बाद काफी सारे लोगों के ल लग गए तो आप मेंसे काफी सारे लोग जानते होंगे के ल का मतलब क्या होता है और जो जान गए वो दूसरे लोगों को कमेंट बॉक्स बारा सुचना पास करने वाले जिसके बाद हम इंसानों के ऐसे दिन आने वाले हैं तो मार्केट में आजकल ऐसे कभी सारे लोग घुम रहे हैं जो पेरोजगार हो चुके और वो हरे जॉब की लोकेशन पर जाके ये चीज मांग रहे हमको हेल्प देदो जॉब के रिकेमेंटेशन के लिए कि दुनिया में आचुका है AI की आजाने की वाजा सका आखे सारे लोगों के हाल फिलाल केले बेचने के दिन आ गए ह। क्योंकि AI इंसान ने जन्रेट किया है इंसान ने उसकी खोज किये और इंसान के वज़ा से ही AI का जो नामों निशान है वो अब तक है और AI अब इंसान के नामों निशान को मिटाने के लिए आप बढ़ चुका है तो आज मैं ऐसी टॉप ट्रेंडिंग आपको बाते बताऊंगा जिसकी वज़ासे AI की वज़ासे हम इंसानों की जॉब्स या किसी भी जगा पे जान खत्रे में आ सकती है ना कि सिर्फ हमारे रूटीन लाइफ में ना कि सिर्फ आर्मी और बॉर्डर्स पे और ना किसी भी canale जो आपने कभी भी सोची भी ने होगी और जो इनसाने ऐसी कुछी बोटर तो अब मेरे तो एसे help means Michael trans तो AI अब वो सारी चीज़ा कर सकता है जो एक normal human कर सकता है यानि कि आप समझो के चीन और जापान में एक इतना बड़ा revolution होने जा रहा है जो हमने कभी भी सोचा भी नहीं होगा जो आर्मी के head chief होते है वो humans की जगा पे AI robots बनाया जा रहा है यानि कि आप समझो के AI robot को आर्मी का chief बनाया जा रहा है यानि कि आप समझो के खितना बड़ा revolution का changes हो जाने वाला है चीन और जापान जैसे देशों में तो हम तो कुछ सोच भी नहीं सबते के आगे future में क्या क्या होने वाला है तो यह तो भी आर्मी के chief को बनाने की AI recommendation पर अमेरिका और ब्रिटेन के देशों में एक ऐसी चीज होने जा रही है और हो भी चुकी है site से कि एक AI robot को एक human का duplicate बिना के उसको election में खड़ा किया जा रहा है और लोग उसे वोड भी दे रहे है यानि कि उससे एक benefit भी हो सकता है कि आप हम ऐसा उसके touch में रह सकते हैं और आपकी जो भी फ्रॉब्लम्स और डिफिकल्टीज है या देश को लेकर कुछ जंचर्ट या कुछ प्रॉब्लम्स जो आपको उनको सुनाने का है तो आप AI के एप्स के थ्रूँ या विबसाइट के थ्रूँ उनसे ट connection वो AI नहीं समझ सकता पर आई होप सो के आने वाले फीचर्ज में और फ्यूचर्ज में काफी सारे ऐसे AI रोबर्स हम को देखने को मिलेंगे जो हुमन्स की जगह पे रिप्लेस्मेंट की तरह पे आ जाएंगे तो यह जो बड़ी बाते तो मैंने सुचा कि इसके उपर आप फ्यूचर के दिलों में तो मुझे लगता है कि अब हुमन्स की जगह पर रोबोट्स आ जाएंगे मुझे ऐसा लगता है जैसे कि पेट्रोल डीजल की काड़ी की जगह पर अब ईवी काड़ी ऑने लगी है तो वैसे ही हुमन्स की जगह पर रिप्लेस्मेंट में आप AI अब लेट शेर्ट की हो आपको यूस्फुल लगी हो और यह वीडियो आपको यूसफुल लगा हो तो प्लीज दू सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक शेर कमेट कर देना है आपको दोस्तों के साथ फैमिली के साथ शेर कर देचिए क्योंकि यह चैयर करने से प्यार सब्सक्राइब का बड़न डबाओ एंड वीडियो को लाइक शेर करो कमेंट करो और जो आपकी रिकमेंडिशन है वो मेरे तक पहुचाओ कमेंड बॉक्स पे थ्रू तो हम आपकी मन पसंद वीडियो बनाएंगे और लास्ट में आपका नाम भी डालेंगे किसने करते हैं आपको यूसफुल लगा हो वीडियो तो हम ऐसे ही मिलते रहेंगे लगातार तब तक के लिए स्यू टाटा वाई वाई